Hi friends, I am Madhu और मैं आपका हमारे इस चैनल Learn with Madhu पर वेलकम करती हूँ। सो फ्रेंड्स, बिना टाइम वेस्ट करे ये डिस्कस करते हैं कि आपको हमारे चैनल से क्यों पढ़ना चाहिए। So let's start. So friends, सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि जो 2021-2022 का बैच है, यानी जो स्टूडेंट्स अभी 10th क्लास से 11th क्लास में जाने वाले हैं, उन्होंने हमारे वीडियोस का काफ़ी फ़ायदा उठाया है और हमें बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट भी किया है। उन स्टूडेंट्स द्वारा की गई कुछ कमेंट्स को आप देख भी सकते हैं। सो, ये कुछ कमेंट्स हैं जो class 10th के स्टूडेंट्स ने हमारी वीडियोस पर करी, ठीक है। इनको आप बाद में आराम से रीड भी कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, सबसे इम्पॉर्टेंट रीज़न है एक्सपीरियंस, क्योंकि अभी मैं 10th क्लास में हूँ और टर्म 2 के एग्जाम्स के बाद मैं 11th क्लास में हो जाऊंगी और टर्म 1 एग्जाम्स में मैंने 96.5% स्कोर किए बिना किसी ट्यूशन या कोचिंग के। तो मैंने 10th क्लास में जो चेंजेस और प्रॉब्लम्स फेस करी वो मैं आप सभी के साथ शेयर करूंगी, क्योंकि 9th क्लास तक तो हमारा क्वेश्चन पेपर स्कूल ही बनाते हैं। हर एक चैप्टर के बाद जो क्वेश्चन आंसर्स होते हैं उन्हीं में से वो क्वेश्चन पेपर बनाते हैं और हम उन्हीं क्वेश्चन आंसर्स को याद करके अपना एग्जाम दे देते थे। लेकिन फ्रेंड्स, 10th क्लास में ऐसा नहीं होता, क्योंकि 10th क्लास बोर्ड की क्लास होती है और हमारा पेपर सीबीएसई बनाती है और बोर्ड एग्जाम्स में चैप्टर के इन बिटवीन से भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। इसीलिए हमें हर एक चैप्टर को अच्छे से पढ़ना होगा, हर एक कंसेप्ट को अच्छे से क्लियर करके उनके नोट्स बनाने होते हैं, ताकि रिवीजन करते टाइम आपको पूरा चैप्टर दोबारा ना पढ़ना पड़े, उन नोट्स में से ही आप रिवीजन कर लो। और फ्रेंड्स, नोट्स कैसे बनाते हैं इनका मैं आप सभी के लिए अलग से वीडियो भी बनाऊंगी और साथ ही साथ मैं आप सभी को अपने नोट्स भी प्रोवाइड करूंगी हर एक चैप्टर के। ओके, सो फ्रेंड्स, 10th क्लास में मैंने और बाकी के फ्रेंड्स जो मेरे साथ जुड़े हुए थे उन्होंने जो प्रॉब्लम फेस करी, अब उनके बारे में वन बाय वन डिस्कस करते हैं। So problems faced by students in class 10th। First one is notes. Friends, notes बनाते टाइम हम काफ़ी प्रॉब्लम फेस करते हैं, तो मैं आपको बताऊंगी कि हमें नोट्स क्यों बनाने चाहिए और नोट्स कैसे बनाते हैं, और साथ ही साथ मैं अपने नोट्स तो प्रोवाइड करूंगी ही। Okay, then second one is how to write answers. Friends, ये एक बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम है, हर एक स्टूडेंट आंसर लिखते टाइम प्रॉब्लम फेस करता है, क्योंकि 9th क्लास तक तो हम वही क्वेश्चन के आंसर्स को रट लेते थे और उन्हीं एग्जाम में लिखाते थे, लेकिन 10th क्लास में चैप्टर के इन बिटवीन से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो अब उन क्वेश्चन के आंसर्स हम कैसे फॉर्म करेंगे ये मैं आपको बताऊंगी और इसके लिए मैं आपको वीडियोस भी प्रोवाइड करूंगी। ओके, then English. Friends, हमारे मोस्टली सब्जेक्ट्स इंग्लिश में ही हैं, लेकिन हमारी मदर टंग अलग है, इस वजह से हमारी इंग्लिश वीक होती है। और इंग्लिश स्ट्रॉन्ग होना बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बिकॉज हम क्वेश्चन के आंसर्स तभी फॉर्म कर पाएंगे जब हमारी इंग्लिश स्ट्रॉन्ग होगी। इसीलिए मैं आपको इंग्लिश के सारे वीडियोस प्रोवाइड करूंगी, इंग्लिश ग्रामर के जितने भी टॉपिक्स हैं एंड इंग्लिश लिटरेचर के जितने भी चैप्टर्स हैं उन सभी के वीडियोस आपको इस चैनल पर मिलेंगे। Okay, then fourth problem is how to study maths and science. Friends, maths and science में भी हम काफ़ी प्रॉब्लम फेस करते हैं बिकॉज ये दोनों ही बहुत ही टेक्निकल सब्जेक्ट्स हैं। तो मैं और मेरा यंगर ब्रदर रजत आपको मैथ्स एंड साइंस के सारे चैप्टर्स अच्छे से एक्सप्लेन करेंगे एंड सारे चैप्टर्स के आपको वीडियो मिलेंगे। तो आपको maths, science, SST and English इन चारों सब्जेक्ट्स के सारे चैप्टर्स के वीडियोस हम प्रोवाइड करेंगे ताकि आप 10th क्लास में बहुत अच्छा स्कोर कर पाएँ। So friends, at the last मैं आपको यही कहूँगी कि एक बार आप हमारे चैनल पर ज़रूर विजिट करें एंड I am sure कि आपको हमारे वीडियोस पसंद आएंगे। और हाँ फ्रेंड्स, हम आपको स्टडी के साथ साथ मोटिवेशन, स्ट्रैटेजी, फिटनेस और सीबीएसई अपडेट्स के वीडियोस भी प्रोवाइड करते रहेंगे। सो, इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको हमारा चैनल यूजफुल लगा then share it with your friends. Thank you so much.